कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, जैसा कि देखने आ रहा है कि पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं और आज हमारा मुद्दा भी उन्हीं चुनाव से जुड़ा है, क्योंकि आज हमारा मुद्दा है चुनाव का वोट बैंक, यानी चुनावी वोट बैंक। हमारे देश में वोट बैंक तो कई प्रकार के हैं, ये मैं इसलिए भाषा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि राजनीतिक पार्टियों के नज़र में जो देश की जनता है और देश के वर्ग हैं वो केवल केवल वोट बैंक ही समझे जाते हैं। वो वर्ग जो देश की आबादी से जुड़े हैं, वो वर्ग जो देश के आर्थिक आधार से जुड़े हैं, वो वर्ग जो देश के विकास से जुड़े हैं, वो वर्ग जो देश के उत्थान से जुड़े हैं, वो वर्ग जो देश के सामाजिक सरोकार से जुड़े हैं, उन सारे वर्गों को केवल एक वर्ग समझा जाता है, यानी चुनावी वर्ग, यानी चुनावी वोट बैंक। तो आज हमारा जो मुद्दा है वो है चुनावी वोट बैंक। दोस्तों, हमारे देश में चुनाव की जो परिपाटी है वो बड़ी अलग है और जब से ये सोशल मीडिया का चलन शुरू हुआ है तब से परिपाटी बिल्कुल सी अलग हो गई है। पहले हमारे देश में जो चुनाव जो होता था वो वादों पर होता था, उस समय चुनाव वादों पर किया जाता था। अब चुनाव वोट बैंक के हिसाब से होता है कि किस वोट बैंक के हिसाब से क्या वादा करना है, किस वोट बैंक को किस हिसाब से लुभाना है। और इसी स्तर पर, इसी परिपाटी पे, इसी ढांचे पर आज के हमारे देश की राजनीति चल रही है। चाहे केंद्र की राजनीति करें और चाहे राज्य सरकारों की राजनीति करें, सब जगह भी यही व्यवस्था है। अगर हम वोट बैंक की बात करें तो वोट बैंक हमारे देश में अलग अलग वोट वर्ग माने गए हैं। सबसे बड़ा वोट वर्ग दलित वोट वर्ग। दलित यानी जो दलित है, जो ऐसे वर्ग से है जिसको हम लोग दलित बोलते हैं, जबकि उसको दलित बोलना अपने आप में एक अपराध माना जाना चाहिए। क्यों दलित बोलते हैं? क्यों उनको दलित बोला जाता है? क्या किसी की कास्ट कम होना को उसको कोई शब्द देना जरूरी है? पर हमारे देश में जातियों की शब्दावली भी अलग अलग विचित्र ही बनाई गई है। सब शब्दावली अलग अलग हिसाब से बनाई गई है, क्योंकि हमारे देश में चुनावी वोट बैंक को ही राजनीति का आधार माना जाता है, उसकी परिपाटी मानी जाती है। इसलिए हमने एक अलग ही शब्दावली बना रखी है, एक अलग ही शब्दावली का रच, रचना हो चुकी है और वो है चुनावी शब्दावली, जिसमें अलग अलग वर्ग को अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। और जो हमारे चुनावी महारथी हैं, जो हमारे राजनेता हैं, जो सामाजिक प्रतिनिधि हैं, वो भी ऐसे ही नाम से वर्गों को बुलाते हैं।
दलित वर्ग, उसके बाद युवा वर्ग, उसके बाद किसान वर्ग, फिर व्यापारी वर्ग, फिर महिलाएं, तो तमाम, फिर गरीब, फिर वंचित, फिर धर्म पे आ जाइए आप तो अल्पसंख्यक, बहुसंख्यक। तो यहां पर जो बात हम कर रहे हैं वो कर रहे हैं चुनावी वोट बैंक की, यानी चुनावी वोट बैंक इन सारे वोट बैंक पर आधारित है और सबका निचोड़ है। क्योंकि अगर राजनीति आपको करनी है, प्रदेश में करनी हो, चाहे राज्य में करनी हो, चाहे प्रदेश केंद्र में करनी हो, तो आपको अलग-अलग वोट बैंक को ही अपना उद्देश्य बनाना पड़ेगा, तभी आप राजनीति में सफल हो सकते हैं, तभी आपकी पार्टी राजनीति में सफल हो सकती है। यहाँ पर आम जनता से कोई सरोकार नहीं है। किसान वोट बैंक बड़ा वोट बैंक है भैया, कहा जाता है कि किसान वर्ग बहुत बड़ा वर्ग है, इसको लुभाना है। युवा वर्ग है, इनको क्या इनको देना है, कैसे लुभावने वादे देने हैं, क्या चीजें इनको मुफ्त, मुफ्त में देनी है, क्या इनके लिए काम करना है, काम जमीनी स्तर पर हो अथवा ना हो, पर इनको लुभावने वादे और तमाम तरह की चीजें जरूर देनी है जिससे ये वर्ग हमारे पास आ जाए। ठीक है, महिलाओं को वर्ग की बात करते हैं तो महिलाओं के लिए अलग व्यवस्था की जाती है। कभी महिलाओं के लिए वादे किए जाते हैं, कभी स्कूटी दी जाती है, कभी महिलाओं को टिकट दिया जाता है, तो कभी महिलाओं को सिलेंडर दिया जाता है कि भैया योजना चल रही है, अब जो है लकड़ी नहीं जलानी पड़ेगी और आपका गैस से काम चलेगा। अब वो सिलेंडर भरता नहीं भरता वो किसी को नहीं पता, उस सिलेंडर को भरने की उनकी क्षमता है कि नहीं है वो किसी ने पता। पर एक व्यवस्था बढ़िया है कि हाँ अब महिलाओं को कैसे ले जाना है उसकी अलग व्यवस्था बनाई है। अब गरीब पे आ जाए, वंचित पे आ जाए, तो उनके लिए अलग व्यवस्था चल रही है। अलग अलग राज्यों में अलग व्यवस्था है। यहां पर व्यक्ति विशेष में किसी राज्य की किसी सरकार की बात नहीं करूंगा, पर यहां पर बात है कि हर बार चुनाव में वोट बैंक लुभाने आते हैं। किसान हो गए, व्यापारी हो गए, युवा हो गई, महिलाएं हो गई, विशेष जाति हो गए, धर्म, गरीब, आज वोट बैंक बन चुका है। और राजनीतिक वर्ग जो हमारे यहाँ के हैं वो केवल और केवल अपना उल्लू सीधा करने में लगे हैं। जनता को मिलता क्या है? जनता को मिलते हैं केवल लुभावने वादे, वो वादे जिनका होता कुछ नहीं है। और आज समस्या सबसे बड़ी यह है कि हमारे देश में वोट बैंक की राजनीति चरम पर है और योजना के नाम पे मिलता क्या है? केवल दिलासा, केवल दिलासा मिलता है योजना के नाम पे, क्या योजना चल रही है, और सुनवाई किसी की होती नहीं है। ये सबको पता है, चाहे कोर्ट हो, चाहे व्यवस्था हो, चाहे कानून हो, सबको पता है, कोई ऐसा आदमी नहीं जिसको जानकारी ना हो। और पर अब राजनीति में बदलाव की जरूरत है। अगर हम राजनीति में बदलाव बदनाम अगर हम राजनीति में बदलाव नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा? जब तक आपको अपने आप को साबित करना है, अपने आप को आगे लेके जाना है, तो आपको बदलाव करना ही पड़ेगा। बिना बदलाव के आपको हमेशा राजनीतिक पार्टी या राजनीतिक दल केवल वोट बैंक ही समझेंगे, क्योंकि हमारी एकता तो है, चाहे व्यापारी वर्ग हो, चाहे महिलाएं हो, चाहे युवा हो, चाहे दलित हो, चाहे वंचित जाति हो, चाहे धर्म हो, हमारी एकता तो है कि इनको वोट देना है, पर उस वोट देने के बाद कोई भी वर्ग उन लोगों से नहीं पूछता है कि हमने आपको वोट दिया है तो आपने हमारे लिए क्या किया। ये कोई पूछना नहीं चाहता, क्योंकि उनको लगता है कि अगर हम पूछेंगे तो हो सकता है हमारे साथ कुछ गलत भी हो जाए। सुनते ही रहते हैं। व्यापारी वर्ग बहुत बड़ा वर्ग है। हम यहां चरण वर चरण हर वर्ग की बात करेंगे मित्र दोस्तों। तो अगर हम वर्ग बात करते हैं तो से व्यापारी वर्ग, व्यापारी वर्ग बहुत बड़ा वर्ग है। देश के राजस्व में, टैक्सेस में सबसे बड़ा योगदान रहता है। मैं मानता हूं कुछ वर्ग ऐसे, व्यापारी वर्ग में कुछ लोग ऐसे हैं जो लगातार देश को नुकसान भी कर रहे हैं, राजस्व को नुकसान भी करते हैं। अभी हाल के आपने छापों से देखा भी होगा। पर एक कुछ है, कुछ ऐसे भी हैं जो देश का राजस्व जो है लोन के रूप में, ऋण के रूप में लेके चले भी गए, ऐसे लोग भी हैं। पर ऐसे लोग भी हमारे देश में हैं जो अपना काम बहुत ईमानदारी से करते हैं, अपना जो भी टैक्सेस है, जो भी उनका कर है, वो सारा समय पर भरते हैं, क्योंकि उनको देश से सरोकार है, उनको देश से मतलब है। वो चाहते हैं उनका जो पैसा है, जो उनका टैक्स है, वो देश के विकास में लगे। पर जब व्यापारी वर्ग कष्ट में होता है, जब व्यापारी वर्ग के साथ अनहोनी हो जाती है, तब उनको व्यापारी वर्ग क्यों नहीं समझा जाता? क्यों उनको अव्यवस्थाओं की तिलांजलि दे दी जाती है? अव्यवस्थाओं के कारण उनका नुकसान होता है। क्यों उनके लिए शासन खड़ा नहीं होता है? क्यों उनके लिए सरकार खड़ी नहीं होती है? और क्यों उनके लिए अपने भाई खड़े नहीं होते हैं? यहां पर एकता का भाव नजर आता है। अगर हमको वोट बैंक माना जाता है तो हमको आप वो लाभ तो दें। तमाम चीजें ऐसी होती है, तमाम योजनाएं बनाई जाती हैं, ये बनेगा व्यापारी सम्मान कोष बनेगा, व्यापारी सहायता योजना बनेगी, तमाम तरह की योजनाएं लाती है, पर योजनाओं की समीक्षा कोई नहीं करता है और ना ही ये जानना चाहता है कि क्या व्यापारियों को लाभ हुआ। और इसकी एक कमी यहाँ भी है कि तमाम तरह के व्यापारी वर्ग वर्गों ने अलग अलग संगठन बना रखे हैं और अपने अपनी जो है राजनीतिक जो है बिसात बिछाने में लगे रहते हैं कि हाँ फलाने नेता के साथ गए, वहां पर फोटो खिंचाई और वहां पर अपने आप को प्रदर्शित किया कि हम बहुत बड़े व्यापारी नेता हैं। पर वो व्यापारी नेता उस समय कब चले, कहाँ चले जाते हैं जब उनके छोटे व्यापारियों के साथ भी गलत होता है। उनका प्रेम, उनका अपनापन केवल बड़, बड़े व्यापारियों के लिए क्यों होता है? जब छोटे व्यवसायी होता है, जो छोटा व्यवसायी है, जो छोटे स्तर पर व्यवसायी तो व्यवसायी होता है, व्यापारी तो व्यापारी होता है, चाहे वो समोसे की दुकान हो या बड़ा बड़ा शोरूम वाले हो, व्यवसायी तो व्यवसायी है, व्यापारी तो व्यापारी है, वो भी आपके नजर में व्यापारी होना चाहिए। उनके लिए खड़े क्यों नहीं होते?
पटरी दुकानदार व्यापारी हैं, वो भी व्यापारी भाई, वो भी व्यापार कर रहे हैं, उनके लिए व्यवस्था क्यों नहीं बनती है? उनके लिए सरकार क्यों नहीं सोचती है? उनके लिए व्यापारी समाज के जो नेता संगठन लोग हैं वो क्यों नहीं जाते? इसलिए नहीं जाते क्योंकि उनको पता है कि हमारा काम इनसे नहीं है, ये हमारा लाभ नहीं करेंगे। व्यापारी है, छोटे व्यापारी है। तो यहां पर सबसे बड़ी बात है तुलना की। जब तुलना होती है तो आदमी कहता है कि वो छोटे व्यापारी हैं, बड़े व्यापारी हैं। फिलहाल आप अपने आप को छोटा समझे या बड़ा समझे, पर सरकार या राजनीतिक दलों की नजर में आप केवल और केवल है तो केवल है चुनावी वोट बैंक, यानी आप वोट बैंक हैं। और इस बात को आप कटु सत्य को व्यापारी वर्ग भी समझ ले। आप बोले कुछ भी, बताए कुछ भी, पर होता क्या है ये आपसे बेहतर कुछ नहीं जानता। तमाम तरह की मांगे चल रही है, ई कॉमर्स कंपनियां लगातार काम कर रही है और व्यापारी वर्ग को लगातार नुकसान भी हो रहा है। कितनी सुनवाई हो रही है व्यापारी वर्ग के नेता भी जानते हैं और व्यापारी वर्ग भी जानता है, भले ही वो बात बोले अथवा ना बोले, क्योंकि हर एक के अलग अलग पार्टियों के नेताओं से संबंध है और वो अपनी बात कह के अपने आप को फंसाना नहीं चाहते हैं और किसी से बुराई मोल लेना नहीं चाहते हैं, चाहे नुकसान होता रहे, चाहे बड़े व्यापारी का चाहे छोटे व्यापारी का। अब आते हैं किसान वर्ग पर। किसान वर्ग बहुत बड़ा वर्ग है भाई देश में। हमारे देश की साठ परसेंट आबादी गांव में रहती, किसान ही है सारे लोग, किसानी करते हैं, हमारे लिए अनाज उगाते हैं, मेहनत करते हैं। और सबसे बड़ी बात अगर मैं आपको बता दूं कि जब हमारे देश में चुनाव होते हैं तो सबसे ज्यादा वोट प्रतिशत गांव से ही आता है, यानी शहर का आदमी वोट ही करने नहीं जाता, कम जाता है। अगर आप वोट बैंक की तो, वोट की तुलना करेंगे, अगर आप वोट वोट की तुलना करेंगे तो आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो वोट बैंक है, वोट वोट है, वो सबसे ज्यादा गांव से होता है। गांव में लोग बड़े ही उत्साह से वोट करने जाते हैं और अब वोट प्रतिशत को बढ़ाते हैं कि हमारा वोट जाना चाहिए सरकार के नाम पर, और जिसको भी उनको वोट देना वो अपना वोट देने जाते हैं। पर सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि किसान वर्ग को केवल और केवल वोट बैंक ही समझा जाता है। आपने देखा किस तरह से यहाँ आंदोलन चल रहा था, किसी कानून लाए गए थे, किसी आंदोलन हुआ, ग्यारह बारह महीने के बाद वो आंदोलन आखिरी में खत-, खत्म हुआ। क्यों खत्म हुआ? क्योंकि सरकार ने कह दिया कि भाई कृषि कानून नहीं लाएंगे। कृषि कानून लाना कोई जरूरी तो था नहीं। अगर आप कृषि कानून ना भी लाते तमाम, तब भी तमाम योजनाओं के माध्यम से आप किसानों को कुछ लाभ पहुंचा सकते थे, किसानों की समस्या उनको सब, उनका यानी समाधान कर सकते थे। पर आपने एक व्यवस्था के तहत कानून लाए। अब कानून सरकार बोलती है, कानून की जो परिपाटी थी, कानून का जो ढांचा था, जो कानून का ज्ञान था, वो हम अपने किसानों को समझा नहीं पाए। इसी किसानों में इसके प्रति विरोध था और किसानों ने इसका विरोध किया। और ग्यारह महीने के बाद जब उन्नीस नवंबर को नरेंद्र मोदी झांसी और महोबा के दौरे पर थे तो उन्होंने एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि मैं तीनों कृषि कानून को वापस लेने की घोषणा करता हूं। उसके बाद लगभग लगभग कई समय की वार्ता के बाद सहमति बनी और ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को कृषि कानून को वापस लेने का ऐलान कर दिया किसान संगठनों ने।
इन, इस बात के बीच एक सबसे बड़ी जो चर्चा की बात है वो ये है कि आपने किसान वर्ग को अगर चुनावी वोट बैंक आप समझते हैं तो कम से कम उनके लिए काम तो करिए। हम देख रहे हैं लगातार, हम देख रहे हैं लगातार जिस तरह से किसान आंदोलन के चलते अलग अलग पार्टियों को नुकसान हुआ, जिसमें अगर हम नुकसान की बात करें तो पंजाब, उत्तर प्रदेश और हरियाणा, ये तीन राज्य हैं जहां पर किसानों का जो आंदोलन था बड़े चरम पे था। और इस आंदोलन के चलते जो सत, सत, जो सत्ता में है पार्टियां, उनको बड़ा नुकसान हो रहा था। वो लगातार किसानों को मनाने में लगी थी। उनको लग रहा था कि अगर पश्चिम में, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो लगातार भारतीय जनता पार्टी सरकार है, योगी सरकार है, वो लगातार पश्चिम में कोशिश कर रही थी कि किसानों को मनाया जाए और किसानों से आंदोलन वापस कराया जाए कि किसान बड़ा वर्ग है और अगर किसान नाराज हो जाएंगे तो हमको कई उन जिलों में, जनपदों में नुकसान हो सकता है जहां पर किसान बहुतायत में है, जहां पर कृषि भूमि ज्यादा है, जहां पर किसान जो जो कृषि है वो मुख्य व्यवसाय के रूप में शामिल है। इसकी व्यवस्था भी की गई। पर उसी समय जिस तरह से एक, एक कांड हुआ था, वो आपको पता है, उसको बताने की जरूरत नहीं है। एक कांड हुआ, उससे राजनीति और गरमाई और उस कांड के चलते सभी राजनीतिक पार्टियों में उस कांड का विपक्ष बनने की होड़ सी लग गई और कई पार्टियों ने उसकी विपक्ष में बन भी गई, गई मुलाकात की। पर ये कांड नहीं, केवल ये कांड ही होता है जब हम लोग राजनीतिक दल हैं वो जाते हैं। क्या किसानों की और समस्या नहीं है जिसके लिए उनको जाना चाहिए? क्या किसान के साथ और अनहोनी नहीं होती इसके लिए राजनीतिक दलों को जाना चाहिए? पर वो नहीं जाते, क्योंकि यहां पर बात होती है चुनाव वोट बैंक की, यानी किसान वर्ग है। अगर पश्चिम के किसान वर्ग में ऐसा हादसा हुआ है, कोई कांड हुआ है, तो राजनीतिक पार्टियां वहां जाती हैं, वहां पीड़ित के परिजनों से मिलती है, सोचती हैं कि इनको अपने पाले में किया जाए जिससे किसान वर्ग का वोट हमको मिले। तो यहाँ पर भी राजनीतिक मंशा केवल और केवल चुनावी वर्ग, चुनावी वोट बैंक यानी किसान वर्ग को अपने पाले में करने की थी। इसके अलावा किसानों से, दुखों से, किसानों की समस्याओं से, किसानों की योजनाओं से, किसानों के दर्द से किसी भी पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से बिल्कुल उद्देश्य बिल्कुल स्पष्ट करूंगा, जितनी भी पार्टियां वहां गई थी <clears throat> उस कांड के बाद उन सब सबों सारी पार्टियों की एक ही मंशा थी, राजनीतिक मंशा थी, वो थी कि किसान वर्ग को कैसे अपने पाले में किया जाए, किसान वर्ग को कैसे लुभाया जाए, किसान वर्ग के दर्द में सहानुभूति देकर कैसे उनको उनका समर्थन लिया जाए। तो जब आपने देखा कि किस तरह से किसान वर्ग जो है वो केवल आज के समय में एक चुनावी वोट बैंक मनाया जाता है, एक चुनावी वोट बैंक माना जाता है। तो ये बात हो गई किसान वर्ग की। अब बात करते हैं दोस्तों युवा वर्ग की।
कहते हैं कि युवा ही देश का आधार है, युवा ही आर्थिक आधार है, युवा के ही कंधों पर देश का जो विकास होता है उसकी पूरी आधारशिला टिकी है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि युवा को भी वोट बैंक ही माना जाता है राजनीतिक पार्टियों की नजर में। उनको टैबलेट दिए जाते हैं, उनको लैपटॉप दिए जाते हैं, उनको स्कूटी दी जाती है, उनको बाड़े दिए जाते हैं, पर कोई उनको ये नहीं पूछा जाता उनको आप आर्थिक रूप से सुदृढ़ कैसे करेंगे, आप किस तरह से उनको बेहतर करने का प्रयास करेंगे, किस तरह से उनको गवर्नमेंट की योजनाओं से उनको लाभ दिलाएंगे, किस तरह से उनके अंदर स्वरोजगार की भावना को उत्पन्न करेंगे, किस तरह उनको नौकरी मांगने वाला नहीं नौकरी देने वाला बनाएंगे। ये बात कोई करना नहीं चाहता। यहाँ पर केवल दिलासे मिलते हैं, केवल दिलासे, क्योंकि आज के समय में राजनीतिक पार्टियों के लिए युवा केवल एक वर्ग है, वो वर्ग है जो उनके चुनाव के समय काम आएगा, जो उनको वोट देगा, बस। और इसीलिए अलग अलग सोशल मीडिया के माध्यम से राजनीतिक पार्टियां कोशिश करती हैं कि युवा वर्ग को लुभाया जाए, युवा वर्ग को बताया जाए कि कैसे उनकी पार्टी उनके लिए बहुत बेहतर है। पर हम देखते हैं जिस तरह से राजनीति आज हर क्षेत्र में है, चाहे खेल में हो, खेल में भी युवा वर्ग है, चाहे आर्थिक व्यवस्थाओं में हो उसमें भी युवा वर्ग है, प्राइवेट नौकरी में हो उसमें भी युवा वर्ग है। क्या हम, क्या पार्टियां ये नहीं देखना चाहती हैं कि जिस तरह से निजीकरण है, जिस तरह से प्राइवेट लोग नौकरी कर रहे हैं, जो अगर मध्यम वर्ग के लोग हैं, किस तरह से उनका कम तनख्वाह में शोषण हो रहा है, इसके लिए ना सरकार सोचती है, ना राजनीतिक पार्टियां सोचती हैं, और ना ही शासन सोचता है, ना ही प्रशासन सोचता है। कोई सोचना नहीं चाहता है कि जो युवा वर्ग है उसकी समस्या क्या है, इतने कम पैसे में वो कैसे गुजर बसर कर रहा है, अगर मध्यम वर्ग का है तो उसकी शिक्षा हो पाई है कि नहीं हो पाई है, ये सोचने का काम कोई नहीं करता है, क्योंकि उनकी नजर में केवल एक ही वर्ग काम का है, वो है युवा वर्ग, जो उनके लिए चुनावी वोट बैंक है। अब बात करते हैं एक और वर्ग की, यानी जाति वर्ग। जाति वर्ग कैसे? जाति वर्ग ऐसे हर पार्टियां बनी हुई हैं और हर पार्टियों ने अपनी अपनी जाति विशेष का एक पार्टी बना रखी है। कोई अलग अपनी पार्टी बनाया है, कोई अपनी पार्टी बनाया, लोगों ने अपनी अपनी जातियों के नाम से अपनी पार्टी बना रखी है और अपने जातियों के जो प्रमुख रहे हैं, जो प्रेरणा सूत्र रहे हैं, उनके नाम से पार्टियां बनाई। सबको पता है, कोई अलग बात नहीं है। कहीं सुभाषपा है तो कहीं कुछ, कहीं बाबा अंबेडकर जी के नाम पे जो पार्टी बनाई गई है तो कहीं किसी महापुरुष के नाम पे पार्टी बनाई गई है, कभी किसी जाति के नाम पे पार्टी बनाई गई है तो कभी किसी धर्म के नाम पे बनाई गई है, कभी हिंदू समाज पार्टी है तो कभी मुस्लिम समाज पार्टी है, कभी पसमंदा मुस्लिम समाज पार्टी है। तो ये जो पार्टियां हैं, ये पार्टियों का आधार क्या है? इन पार्टी, ये पार्टियां बनाई गई हैं केवल केवल एक जाति विशेष या धर्म विशेष के नाम पर।
क्योंकि आपको केवल उन जातियों का अगर वोट बैंक मिल गया, वोट बैंक मिल जाएगा या वोट मिल जाएगा तो आपको उसका लाभ मिल जाएगा। इसलिए ये पार्टियां बनी है जाति और धर्म के नाम पे। और, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये भी राजनीतिक पार्टियों की नजर में केवल एक चुनावी वोट बैंक है। वो इनके जो नेता हैं, मैं इस पर रूप से अपने कार्यक्रम के माध्यम से कहूंगा, इनके जो नेता हैं वो केवल केवल अपनी जाति, अपने समाज को लेकर चलते हैं, अन्य लोगों को उनका चलने का मादा नहीं है। अगर पार्टियां बनती है तो उसकी पार्टी की जो आधारशिला होना चाहिए, उसके शिला में, आधारशिला में, उसके ढांचे में सारे वर्ग होने चाहिए। मैं हमेशा उस वर्ग की तारीफ करूंगा, मैं हमेशा उस वर्ग की तारीफ करूंगा, वो वर्ग जो लगातार मेहनत करता है, वो वर्ग जो देश के विकास में योगदान देता है, वो वर्ग जो हमारे देश का आधार है, वो वर्ग जो हमारे देश की जनता है। इसलिए उन सारे वर्गों को लेकर चलने वाली पार्टी ही पार्टी कहलानी चाहिए। ये नहीं कि कोई पार्टी जाति और धर्म को लेकर चलती हो और केवल उन्हीं के अनुयायियों को जोड़ती हो, उन्हीं के महापुरुष के नाम पे लोगों को जोड़ना उनका काम हो। क्योंकि आप देखते हैं लगातार कई पार्टियों में अगर पदाधिकारियों को आप देखेंगे तो वो उसी पार्टी के, उसी जाति के, उसी धर्म के लोग आपको दिखेंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अब जाति धर्म की बात हो गई, अब हम बात करते हैं महिलाओं की। महिलाओं को लेकर अलग अलग वादे होते हैं। कोई पार्टी बोलते हैं हम स्कूटी देंगे, कोई पार्टी देंगे हम चालीस परसेंट आरक्षण देंगे सीटों को लेके, पर कोई पार्टी ये नहीं बताती है कि हमने महिलाओं के लिए किया क्या है। हम महिला सुरक्षा की बात करते हैं, हम अलग अलग योजनाओं की बात करते हैं, ठीक है, हर जगह काम बेहतर हो रहा है, कोई अच्छा काम कर रहा है, कोई खराब काम कर रहा है, पर यहां पर महिलाओं को भी एक वोट बैंक ही माना जाता है कि महिलाएं हैं, गृहिणी हैं, कहते हैं ना महिलाएं घर की गृह मंत्री होती हैं, गृहिणी है, घर को चलाने वाली होती हैं और घर से ही समाज बनता है और समाज से ही देश बनता है। पर उस महिलाओं को भी आज के समय में केवल वोट बैंक के रूप में देखा जाता है कि हाँ, अभी तक आप देख रहे थे जिस तरह से पार्टियां आ रही थी, अभी अभी आपने देखा कांग्रेस ने बड़ी घोषणा की चालीस परसेंट महिलाओं को सीट देंगी, पर क्या कांग्रेस बताएगी कि ये घोषणा वो राजस्थान में करेगी? क्या कांग्रेस बताएगी ये घोषणा क्या पंजाब में करेगी? केवल ये घोषणा उत्तर प्रदेश के लिए क्यों? वहां पर जाके उन्होंने, वहां पर भी चुनाव है, वहां पर जाके उत्तराखंड में भी चुनाव है, वहां पर जाकर उन्होंने क्यों घोषणा नहीं की कि हम चालीस परसेंट महिलाओं को सीट देंगे? ये घोषणा वहां पर क्यों रह गई? लड़की हूं लड़ सकती हूं, ये नारा केवल उत्तर प्रदेश में क्यों आया? ये नारा पंजाब में भी हो सकता है, ये नारा उत्तराखंड में भी हो सकता है, जहां जहां चुनाव है वहां भी हो सकता है, पर नहीं, यहां पर केवल और केवल एक व्यवस्था है, वो है चुनावी वोट बैंक। यानी चुनाव को देखते हुए आपने महिलाओं के लिए अलग घोषणा कर दी, महिलाओं के लिए अलग वादे कर दिए, महिलाओं के लिए अलग योजना चला दी, और इसमें सारी, चाहे सत्ता में पार्टी हो चाहे विपक्ष में पार्टी हो, सारी राजनीतिक पार्टियों की यही मंशा, यही मंशा रहती है कि हमको एक वोट बैंक के रूप में देखना है।
तो आप में आज जो हमारा मुद्दा था वो स्पष्ट तौर पर साफ था कि जो वोट बैंक है वो केवल चुनावी वोट बैंक है। जो वर्ग है, चाहे वो व्यापारी हो, चाहे किसान हो, चाहे युवा हो, चाहे महिलाएं हो, चाहे जाति वर्ग हो और चाहे धर्म विशेष वर्ग हो, वो केवल आज के समय में राजनीतिक पार्टियों के लिए एक वोट बैंक है। एक वोट बैंक जो केवल चुनाव के समय काम आता है। बाद में उस वोट बैंक का क्या होता है ये सबको पता है, यथार्थ सबको पता है। किसी को सोशल मीडिया के माध्यम से हर एक इंसान को आज के समय में जानकारी मिल जाती है। देश में करोड़ों एंड्रॉयड यूजर्स हैं, करोड़ों टीवी है, करोड़ों व्यवस्था है, अखबार है, तमाम चीज़ें हैं और हम खबरनवीस भी हैं जिनके माध्यम से सब पता चलता है कि क्या है, क्या नहीं हो रहा है, धरातल पे क्या है, किताबों में क्या है, पेपर पे क्या है, योजनाओं में क्या है, ये सबको पता है। पर आज अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मेरा जितने वर्ग हैं, जितने वर्गों की मैंने आज बात की है, मेरा उन सभी वर्गों से निवेदन है कि अपनी एकता को, अपने वर्ग को केवल वर्ग समझना समझें। आप देश की जनता है और जनता के रूप में आपको अधिकार है कि अगर आप वोट करते हैं तो आप राजनीतिक पार्टी से पूछना भी, पूछ भी सकते हैं कि अगर हमने आपको वोट किया है तो आपने हमारे लिए क्या किया है। यह अधिकार आपको देश का संविधान देता है और यह अधिकार आपका मौलिक अधिकार है। इसलिए आपको ये पूछना भी चाहिए कि अगर हमने अपने देश, देश के आपको वोट दिया है तो इसके एवरेज में हमारे, हमारे वर्ग के लिए क्या किया गया, चाहे युवा वर्ग हो, चाहे किसान वर्ग हो, चाहे व्यापारी वर्ग हो, चाहे महिलाएं हो, चाहे जाति वर्ग हो, चाहे धर्म विशेष वर्ग हो, सबको अधिकार है, हमारे देश के संविधान ने दिया है कि वो पूछे कि आपने अगर हमसे वोट लिया है, अगर आपने हमको वादा किया है तो उस वादे को आप कब पूरा करेंगे। ये आज भी जरूरत है और इसी बदलाव की राजनीति में जरूरत है। तो ये सारे वर्गों से मेरा निवेदन है कि जितने वर्ग हैं, इन वर्ग वर्ग क्या, मैं देश की जनता कहूंगा कि देश की जनता है जो कि जनार्दन है, मैं अपने देश की जनता जनार्दन से कहूंगा कि वर्ग की बात ना करें, यहाँ एक होके सरकार से पूछें कि अगर हमने आपको वोट दिया है एक नागरिक होने के नाते, एक संविधान के जो एक व्यवस्था है उसके चलते जो हमने भारत का नागरिक होने के नाते आपको वोट दिया है, उस वोट की एवरेज में आपने हमारे लिए क्या किया और हमारे लिए क्या करने वाले हैं और आपकी योजना है और समीक्षा क्या है। और दूसरा मेरा जो अंतिम रहेगा वो मैं देश की राजनीतिक पार्टियों से भी अनुरोध करूंगा कि जितने भी वर्ग हैं, जितने भी बड़ी संख्या में लोग हैं, उनको केवल चुनावी वोट बैंक ना समझे। ये देश के आधार है, देश की जरूरत है और देश के समाज का निर्माण करते हैं, चाहे आर्थिक स्थिति पे हो, चाहे सामाजिक स्थिति पे हो और चाहे विकास की स्थिति पे हो। इनको केवल चुनावी वोट बैंक ना समझ के इनकी जो समस्या है उसके लिए भी कुछ काम करिए, जिससे आने वाले चुनाव में आपको इनके पास वोट मांगने ना जाकर ये आपको स्वयं वोट दें और आपकी समस्याओं को जो आपकी जरूरत है उसको पूरा करें और साथ ही साथ ये सारे वर्ग आपको खुलकर वोट करें, वो साथ ही साथ वोट प्रतिशत भी बढ़ाएं। तो मेरा सबसे निवेदन है और सभी वर्गों से निवेदन भी है कि आप लोग खुलकर वोट करें और वोट प्रतिशत बढ़ाएं और सही सरकार चुन के लाएं जो आपके लिए काम करे। और राजनीतिक पार्टियां भी हैं, उन, इन, इन वर्गों को केवल वोट बैंक ना समझे और इनको देश की जनता समझ के इनके लिए काम करें, जो कि देश के लिए बेहतर होगा और तभी हमारा देश एक विकसित देश बन सकेगा और विकास की राह पे चल सकेगा। और जो हमारा सपना है कि भारत एक समय जाके विश्व गुरु बने, वो विश्व गुरु भारत बन पाएगा। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।